Hello everyone, welcome to our channel live your life कैसे हैं आप सब ? I hope आप सब ठीक होंगे तो जैसे अब summers शुरू हो गई है तो अब बारी है ठंडी ठंडी चीजें बनाने की, खाने की और आप सब के साथ share करने की तो इस बार अभी तो यह जो मैं आज बनाने जा रही हो तो मेरे हस्पेंड की डिमांड थी के बनाओ और उनकी फेवरिट है और आइ थिंक के यह सब की फेवरिट है तो आज हम बनाने जा रहे हैं कुल फी तो चलिए स्टार्ट करते हैं तो सबसे पहले पैन रखते हैं और गैस को करते हैं और इसमें डालेंगे रूद और इसे के साथ एड़ करेंगे एलाइची तो टी राइची डालेंगे अले अभी स्टार्टिंग में तो आप गैस को पाई रखेंगे रूद को जब तक इसका बॉइल नहीं आ जाता हमको बॉइल को वन थर्ड रियूस होना चाहिए हुमारा देखिए बॉइल आ लिया है एक इसमें अब हम डालेंगे इस पॉइंट पे हमारा मिल्क पाउडर दीर दीर डालना एक साथ नहीं डालेंगे लॉंच नहीं पढ़ने चाहिए बस इस बात का ध्यान रखना है कि लंच नहीं पढ़ने चाहिए अब आट करेंगे हमारे बादाम 10 मिनिट्स हो गए है इसको बॉइल होते हुए यह थोड़ा गाड़ा भी हो गया दूद अब इस पॉइंट पे हम डालेंगे पनीर पनीर जो है वह आप जो कुल्फी है उसमें चूईनस और लाएगा और जैसे कुल्फी में होता न थोड़ा चूई चूई टेस्ट्स्ट्र तो वह इस्से पनीर आएगा आप स्किप भी कर सकते हैं बट इससे थोड़ा थोड़ा नैचरल सा टेस्ट आता है जैसे नॉमनी मार्केट में मिलता है जब ढड़र्णी को में जैंने के नितुछी जनी युमत के प्रेट चीनी जो है वो आप कम ज्यादा कर सकते हो अमें थोड़ी सी ज्यादा अच्छी लगती है तो हमने उसी साथ से डाली है आप कम भी कर सकते है चीनी हमने डाली है तो अब यह थोड़ा सा पत्ला होगा तो इसको थोड़ा और पकाएंगे उस ताइम के लिए यह अब रैडी हो देखिए गड़ा है और इसका texture भी बहुत अच्छा आ गया है इसको पूरा हमें जो बनाने में टाइम लगा है वो है पत्तीस मिनट और पत्तीस मिनट में मैंने फुल फ्लेम पे पास खड़े होके इसको पकाया है और इसको अगर आप फुल फ्लेम पे बना रहे हैं तो इसको फिलाना जरूरी है बार बार पार पीचे में लगना चाहिए अब मैं इसका आधा जो है mixture वो नॉर्मल कुल्फी के लिए निकाल रही हूं और आधे जो mixture है उसको पिस्ता कुल्फी बनाने लगे हैं तो पिस्ता डाल के बनाएंगे अब इस mixture में पिस्ता डालेंगे और थोड़ा सा दूद और डाले के दो चमस दूद और डालोंगी मैं mixer जो हमारा है वो गाड़ा है तो कि हमारा ready हो गया था इसलिए अब जब हमने पिस्ता डाला है पिस्ता कुल्फी बनाने के लिए अब नारी कुल्फी में आ जाए उची से तो इसको थोड़ा सा भी पकाएंगे और साथ में मैं डाल रही हूं ग्रीन फूड कलर कुल्फी बनाने के लिए जो दूद है वो आप नॉर्मल दूद भी बॉइल जो दूद होता वो भी यूज कर सकते हैं लेकिन अगर आपने अच्छा रिजर्ट बलाना है अपनी कुल्फी में तो आप फुल फैट तूद यूज करें अब यह ready हो गया है तो गयास को करेंग के आफ और इनको ठंडा करने के लिए रखेंगे मैंने कुल्फी मोल्ट लिये हैं और साथ में ग्लास लिये हैं क्योंकि यह गिरे ना तो हम डालेंगे अब कुल्फी इसका मिक्शर इसमें अब कम डालेंगे प्स्ता कुल्फी झाल झाल